नीला चल निवासाय नित्याय परमात्मने बलबद्र सुबद्रा अभ्याम जगन्नाथाय ते नमहा प्रिय शिक्षार्थियों राष्टरीय मुक्त विद्यालई शिक्षासंस्थान NIOS के स्टूडियों में आप सबका पुनहा स्वागत है मैं डॉक्टर चंदनकुमारमिश्र सहाय का अचारिय श्री जगन्नाथ समस्क्रत विश्व विद्याले पूरी से आप सबके मध्य उच्चतर माद्यमिकक्षा के वेदा ध्यनम पाठ्ठिक्रम के अंतरगत उन्नीसवापाठ के द्विती भाग जो श्रद्धा सूक्तम के नाम से है उस श्रद्धा सूक्त के अवांतह प्रथम भाग के अध्ययन के लिए उपस्थित हूँ कहा जाता है कि वेदों में मन की शक्तियों के मन के विभिन भावों का स्पष्ट रूप से वर्णन आता है एक शुकल यजरुवेद में शिव संकल पसूक्त के नाम से चर्चा आती है जिसमें यजमान अपने मन को दिड़ संकल्पित करने की कामना करता है मन का सामर्थ्य कितना है उसके सामर्थ्य का आकलन कर लेना अत्यन्त कठिन कारिय माना जाता है केचित जनाह अत्यसिकम कारियम संपारेतुम शक्नुवंति महत युद्धे निर्भयम सेनाधिपत्यम गुरवंति केचित जनाधिना अतिन्द्रियम ग्यानंच लभनते कुछ लोग हैं जो अनेक कारियों को संपन कर सकते हैं कुछ हैं जो युद्ध में निर्भय होकर सेनाधिपत्य स्विकार करते हैं और कुछ ध्यान इत्यादि के द्वारा अतींद्रिय ज्ञान को प्राप्त करते हैं। एवं मानवेशु भेदस्य कारणं भी तेशाम मनह एव इस प्रकार जो मनश्यों के मन में भेद है उसका मूल कारण मन होता है। तथा ही मनसह सूक्ष महा भावाह के तेशाम परिणामाह के भावानाम समवर्धनम कथम भवितम अरहती इती भावस्य द्रढ़ी करणे के अंतरायाह संती इत्यादि विशयोपी वेदे समुपलभ्यते। मन के सूक्ष भाव क्या हैं उनके परिणाम क्या हैं भावों का समवर्धन विस्तार कैसे हो सकता है और मन के भाव द्रढ़ कैसे हो सकते हैं उनके क्या उपाय हैं इन सबों की चर्चा ये सभी विशय वेद में उपलब्ध होते हैं। श्रद्धा ताद्रिशहा एको मनों भाव हा उन सभी विश्यों में उन सभी मनों के भाव में श्रद्धा भी एक विशिष्ट मन का भाव है कोई भी मनुश्य जिसकिसी कारिय में भी तत्पर होता है, कारिय के लिए सन्नद्ध होता है, निश्चित रूप से उस कारिय के परती उसकी श्रद्धा रहती है, ऐसा कहा जा सकता है कारिय में किसी भी कारिय में विश्वास और श्रद्धा ही द्रड होता है, बिना श्रद्धा के किसी कारिय के परती विश्वास नहीं जागिर्थ होता, ऐसा भी कहा जा सकता है अर्थात तथा विश्वास यहा विश्वसिनम जनम विश्वासा नुगुणम कारिय प्रेरयती अर्थात यह है कि विश्वास ऐसा हो कि विश्वास करने वाले मनुश्य को विश्वास आनुगुन कार्य में उसकी श्रद्धा उसका विश्वास प्रेजित करे वही श्रद्धा वही विश्वास कहा जाता है जो क्रियाशील व्यक्ति हैं वो निश्चित रूप से विश्वासवान है श्रद्धावान है ऐसा भी कहा जा सकता है श्रद्धा के महत्व के विशय में श्रीमत भगवत गीता में भगवान श्रीकृष्ण लिखते हैं भगवान केते हैं जो श्रद्धावान मनुष्य है जो श्रद्धा के साथ अपने सवी इंडरियों को संयमित करके कार्य में तत्पर रहता है वही विशिष्ट फल को प्राप्त करता वही ज्ञान को प्राप्त करता और उस परम ज्ञान को प्राप्त करके वह अचिरेण शान्तिम अधिकच्छती अचिरात शीग रही शान्ति को प्राप्त करता पुनह कहते हैं योगी नाम पिसरवेशाम, मदबाते नानतरात्मना, सरद्धावान भज्दे योवाम, समे युक्ततमो मतः, कहे सभी योगियों में मद गते ना अंतरात्मना मेरी अंतरात्मा में भी जो गम्य है और ऐसे जो शद्धावान हैं, शद्धा समर्पित होके जो मुझे भजते हैं मेरी उपासना करते हैं वह साक्षात मेरे ही सुरूप हैं, मैं उनको अप्म सुरूप में मानता हूँ ऐसा श्रीमत भगवत गीता का वाक्य है शद्धा के प्रती एवं बहु विधाहा शद्धाया हस्तुति ही बहुत प्रकृता समुपलभ्यते इस प्रकार शद्धा की सुस्तुती शद्धा के विशे में बहुत सारी चरचाएं अनेक स्थलों पर उपलब्द होती है अस्मिन पाठे वेदे शद्धा विशय किम्मुक्तम तत प्रस्तु यते इस पाठ में विशेश रूप से वैदिक वांगमे में वेद ग्रंथों में शद्धा के विशय में क्या कहा गया है वहा प्रस्तुत किया जाता है अस्य रगवेदी अस्य श्रद्धा सूक्त अस्य श्रद्धा कामा यनी रशिही अनुष्टुप छंदहा श्रद्धा देवता चुकि यह रगवेदी श्रद्धा सूक्त है रगवेद सम्मिता में इस सूक्त का पाठ प्राप्त होता है अतेव इस रगवेदी श्रद्धा सूक्त की रुषी साक्षात श्रद्धा कामायनी है और अनुष्टुप चंदोक्त मंत्रों का प्रयोग इस सूक्त में किया गया है इस सूक्त के देवता साक्षात श्रद्धा स्वयम है यहां रिगवेद के दस्वे मंदल के 150 क्रमान का सूक्त है इस सूक्त में कुल पाँच मंत्र प्राप्त होते हैं जिसका प्रथम मंत्र इस प्रकार है इस प्रकार मूल मंत्र प्राप्त होता है पदपाठ इस प्रकार है इस मंत्र में कहा गया कि श्रद्धा के महात्म को प्रद्रिश्रत करते हुए कहा जाता है कि श्रद्धा के द्वारा ही यग्याग्नी प्रज्वलित होती है अतहा आप यग्यशाला में जब तक आपकी श्रद्धा उस अग्णी के प्रती उस यग्यकर्म के प्रती उन देवताओं के प्रती उत्पन्न नहीं होगी तब तक वे देवता भी जिसके प्रथमाग्र अगनी हैं, ऐसे सभी देवता भी आपके यग्य में नहीं आएंगे, अगनी प्रज्वलिद भी यग्याग्नी में नहीं होती श्रद्धया हविय दानम क्रियते आप जो यग्यादी कर्म में हविय देते हैं स्वाहा करते हैं वह भी श्रद्धा के द्वारा किया जाना चाहिए सवी भाग्यों में जो श्रध्धा प्रधान है उसी श्रध्धा की स्थुति के दोरा प्राथना किया जाता है श्रध्धा ही सवी कर्मों की मुख्य है ऐसी चर्चा इस प्रथम मंत्र में प्राप्त होती है दुतिय मंत्र है प्रियम श्रद्धे ददताहा प्रियम श्रद्धे दिदासताहा प्रियम भोजेशु यज्यस्विदम्म उद्धिदंकृधी ये मंत्र है मूल इसका पदपाठ है प्रियम श्रद्धे ददतहा प्रियम श्रद्धे दिदासतहा प्रियम भोजेशु यज्जवसु इदम में उदितम कृधी इस प्रकार पदपाठ किया जाता है इस मंत्र में कहा गया अस्मिन मंत्रे श्रद्धाम प्रति उच्यते श्रद्धा के संभोधन में कहा जाता श्रद्धा को इस मंत्र में कहा जाता कि हे श्रद्धे चरु पुरोडाशा दीनी दातुहु दातुम इच्छतहा पुदार यजमान अस्य अभीष्ट कूर्तिम हे भगवति श्रद्धे आप चरू प्रोडाश इत्यादी द्रव्यों को देने वाली हैं यजमान को संपदा देने वाली हैं अतहा दातुम इच्छतहा उदार यजमान अस्यव आपके लिए या देवताओं के लिए हविर्दान करने का इच्छुक जो उदार हरदे वाला अस्य वचन अस्य अभीष्ट पूर्तिम गुरू पुना यजमान कहता है हे भगवति श्रद्धे हमारे द्वारा आपके लिए जो यह स्तुति वचन किये जा रहे हैं हमारे इन वचनों की प्रतिपूर्ती इन वचनों के द्वारा हमारे जो कामनाएं हैं उन कामनारूपी गचनों की प्रतिपूति आप करें ऐसी चर्चा इस मंत्र में प्राप्त होती है धन्यवाद